इस वीडियो में मैंने एक एग्ज़ाम हुआ था हमारे स्कूल में, Aryabhata Ganit Challenge 2022, और ये लेवल वन है। वैसे सर अगर मैं बात करूँ तो दो भी लेवल, सेकंड लेवल भी था, वो ऑनलाइन था। लेवल वन हुआ था, बहुत ही बढ़िया एग्जाम था, उसमें 40 क्वेश्चन थे। मैंने इस वीडियो में 40 क्वेश्चन के Solution प्रोवाइड करे। सर क्यों आपने ऐसा किया था? भैया मुझे ना बहुत अच्छे क्वेश्चंस की क्वालिटी लगी। सर ये कौन सी क्लासेस के लिए है ये एग्जाम, का कौन कौन सी क्लासेस अपीयर हुई थी? स्कूल में एट नाइन टेन ये तीनों क्लासेस अपीयर हुई थी, सेम क्वेश्चन पेपर था। अच्छी चीज है तो आपको करना क्या है, सबसे पहले इस वीडियो को आप देखो, उससे पहले पोज कर लेना, क्वेश्चन आए जब खुद पहले ट्राई करना और उसके बाद आंसर को रेफर करना। This is the way to enjoy these forty questions. चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। चलिए क्वेश्चन वन करते हैं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कहता है भाई नंबरिंग कर रखी है पेजेस की वन से लेके 145 में। हमसे पूछा है कि अगर कोई भी रेंडमली पेज खोलें, मान लीजिए ये दोनों पेज हमने खोले, कहता है कि इन दोनों नंबर को मान लीजिए थोड़ी देर के लिए अगर ये फाइव है और ये सिक्स होगा कंटिन्यूसली में, कहता है कि जो भी पेज निकला उसका टोटल निकालें, राइट। तो ये बताइए वो टोटल के बारे में हम क्या कह सकते हैं। देखिए दो कंजुकेटिव नंबर है ना, चाहिए फाइव और सिक्स है, वो इलेवन आया, वो ओड नंबर आ रहा है। और ले लेते हैं, चलिए मान लीजिए मैंने ले लिया सिक्स और सेवन ले, ले लेते मान लेते हैं, तो सिक्स और सेवन भी थर्टीन ओड नंबर है। तो आप ऐसे क्वेश्चन को करके देख लीजिए, तो मेरा मानना है आपको पकड़ में आया होगा, इसका क्वेश्चन का आंसर है ओड नंबर। बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। ये इजी क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है। कहता है कि भैया फंक्शन दे रखा है सी यू का मतलब, देखो इसने साफ साफ लिखा हुआ है कि ए बी एस का मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू, मॉडुलस को कहते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है। और एस क्यू एक्स का मतलब है स्क्वायर करना है, ये दूसरा फंक्शन है। फिर कहता है भाई ये जो है ना क्यूब का, क्यूब रूट है ये, एक्चुअल में क्यूब नहीं है, क्यूब रूट ऑफ है, तो हमें एफ माइनस एट है, यानी कि जहां एक्स है ना वहां माइनस एट पुट करने के लिए कह रहा है। अगर मैं माइनस एट यहाँ पे पुट कर दूं तो इसका माइनस एट पुट करने का मतलब है माइनस एट का क्यूब रूट निकालना है। क्यूब रूट होता है one by three, minus two आया। फिर कहता है स्क्वेयर कर दो, तो माइनस टू का स्क्वेयर करूंगा मैं तो फोर आया। फिर कहता है कि भैया फोर आ गया तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालो, तो फोर की एब्सोल्यूट वैल्यू जो है ना वो फोर आएगी। अगर आपका आंसर डी आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई ज़्यादा मुझे नहीं लगता कैलकुलेशन थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वेल, ये तो भैया है ही नहीं बड़ी, इस क्वेश्चन के लेवल ही बड़ा इजी है।
डायगोनल फोल्ड कर रखा है। अगर ये अनफोल्ड करोगे ना तो एक चीज तो है कि ये तीनों होल है ना वो यहाँ पे आएंगे, मानते हो कि नहीं? तो अगर आपका आंसर सी आता, ये अक्सर बच्चे सारे कर लेते हैं, मैंने क्लास में पूछा था तो इसमें कभी किसी बच्चे ने दिक्कत नहीं दिखाई, तो थर्ड का सी आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। फोर देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, कहता है कि भाई एवरी, देखिए दे रखा है 3.5 सेंटीमीटर ना वो एक वीक की ग्रोथ है और 7 सेंटीमीटर होने में कितना टाइम लगेगा ये पूछा है। वैसे तो 3.7 का डबल है, तो अक्सर बच्चे 14 कराते हैं, लेकिन एक चीज़ और भी तो देखो ये क्या लिखा हुआ है, कहता है भैया 3 डेज तो है ना वो अंदर ही लेता है, ग्राउंड के अंदर ही जर्मिनेट करने में टाइम लगता है। और इसने पूछा how many days will it grow to the height of 7 centimetre above the soil. तो मेरा मानना है कि 14 गलत होगा, तो सर करेक्ट क्या है? करेक्ट 17 है। सर कैसे? एक्चुअल में 2 वीक में अगर आप करोगे ना 7 हो गया, लेकिन 3 डेज अंडरग्राउंड वाले भी तो काउंट करोगे, और 2 वीक जो है वो 14 हो गया, 14 में 3 17 जोड़ोगे। अगर आपका आंसर यहाँ पे डी है बिल्कुल करेक्ट है। बात बनी। क्वेश्चन 5 देखिए भैया, इस सबसे कम बच्चों ने मेरी क्लास में इसको बताया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कहता है कि इस पैटर्न को पढ़िए और इस पैटर्न को पढ़ के बताइए क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा। आप वीडियो पॉज कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पहले आप ट्राई कीजिए। देखिए काफ़ी बच्चों से पूछने के बाद एक बच्चे ने बड़ा अच्छा लॉजिक दिया और उसने कहा सर आंसर जो है ना वो उसने बताया मुझे, और वो कैसे आंसर आया उसका लॉजिक बिल्कुल ठीक था। देखिए कैसे उसने भैया पहले इन तीनों को मल्टीप्लाई किया, 2 3 चारों नंबर को, इनको मल्टीप्लाई किया 144 आया। देखिए अगला नंबर 144 आ गया। फिर इन चारों को मल्टीप्लाई किया, 1 इंटू फोर इंटू फोर सिक्सटीन आया, तो ऊपर वाला 16 हो गया। फिर 1 इंटू सिक्स को मल्टीप्लाई, यानी कि ये 6 आएगा। आपका भी आंसर अगर 6 आता है बिल्कुल ठीक है, बट बहुत कम बच्चे इसको पकड़ पाते इस पैटर्न को। डन। क्वेश्चन नंबर 6 करते हैं। ये क्वेश्चन मैंने बहुत ट्राई किया, बड़ा मेरे को लेट समझ में आया। एक्चुअल में इसका आंसर आप ढूंढते रहोगे कैसे, मैं सोचा था 20, 40, 45, लेकिन बड़ी सरप्राइज है, इसका आंसर आता है यानी कि कैन not determined. आप बोलो सर कैसे पता लगा अभी कैन not determined? इसको मैंने करके देखा और करके ये ऐसे देखा मैंने कि भाई मान लीजिए एक ये है वन किलोमीटर, डन, और ये भी वन किलोमीटर है। अगर चढ़ने में 15 किलोमीटर की स्पीड है, उतरने में भी एक्स की स्पीड है, तो एवरेज स्पीड का फार्मूला ये हमने कहीं पढ़ा था, राइट। और इस एवरेज स्पीड को मैंने 30 के बराबर रख दिया, तो एक एवरेज स्पीड तो दे रखी है 15, दूसरी एवरेज स्पीड है वो x ले ली मैंने, लेकिन मैंने सिंप्लीफाई किया तो ये तो आंसर x की वैल्यू आ ही नहीं रखी, यानी कि x की वैल्यू हम इस तरह से निकाल ही नहीं सकते। कुछ 30 है ना, ये गड़बड़ है, यहाँ पे 30 नहीं आना चाहिए था, तो can not be determined इसका आंसर आएगा। क्लियर। सेवंथ क्वेश्चन देख लेते हैं। वेल, ये काफी इंटरेस्टिंग है, फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन है। हमसे कहता है what fraction of the, हमें शेडेड ब्लैक वाले हैं ना वो ऊपर रखने हैं और टोटल नीचे। आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि आप आंसर निकाल लीजिए, बट आप मेरे मेथड से करिए। देखिए मैं, मैं कैसे समझा रहा हूँ आपको। मैंने ना इसको पहले बॉक्सेस काउंट करे, कितने बॉक्सेस में ब्लैक है, राइट। ब्लैक वाले काउंट करते हैं one two three four five six seven eight. अच्छा एट आपने नोट कर लिया। एट के बाद ये देखिए जहां पे मैं टिक कर रहा हूं ये हो गया नाइन वाला, और यहां पे डबल टिक कर रहा हूं ना ये हो गया टेन वाला। एक्चुअल में टेन जो है ना वो पूरे पूरे ब्लॉक हैं। तो अगर आप ध्यान दें तो ब्लैक वाला टेन का मैं डबल कर रहा हूं। सर डबल क्यों कर रहे हो आप? भैया अगर मैं ऐसे करूंगा तो दो ट्रायंगल बनेंगे ना, तो टेन ये ट्वेंटी कैसे आया, टेन ब्लॉक को टू से मल्टीप्लाई किया, और टोटल है ना one two three four sixteen है ना, तो सिक्सटीन का डबल करने पे थर्टी टू टोटल आया। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा, ब्लैक वाले ट्वेंटी हैं, आप बोलो सर आपने तो टेन लिखे, ट्वेंटी कैसे आया? भैया टेन तो मेरे एक्चुअल में बॉक्सेस हैं, अगर मैं आधी आधी ट्रायंगल काउंट करूंगा ना तो ट्वेंटी ट्रायंगल हैं ब्लैक वाली, ऐसे आप याद कर लीजिए। और थर्टी टू है ना ये टोटल ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल मैंने ले ली, इनको सिंप्लीफाई किया तो मेरा आंसर आया फाइव बाई एट। आपका अगर आंसर फाइव बाई एट है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात बनी। चलिए क्वेश्चन एट्थ की बात करते हैं। मेरा फेवरेट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मार्क करता हूं। कहता भाई थ्री हंड्रेड नंबर है नेचुरल नंबर, ठीक है। क्वेश्चन में देखिए बड़ा अच्छा, आप पहले खुद करिए। ये कह रहा है थ्री हंड्रेड नंबर है, ये लीजिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। One two three three hundred तक लिख लिए। कहता है कि भाई फिर करा क्या, जो भी ओड प्लेसेस पे है ना उनको रिमूव कर दिया। ओड प्लेसेस का मतलब है कि भैया one three फाइव इनको रिमूव कर दूँगा ना तो इनको रिमूव करने पर पीछे जो नंबर बचेंगे ना, वो बचेंगे, आप एग्री करोगे, टू बचेगा, फोर बचेगा, सिक्स, इस तरह से बचेंगे। कहते हैं इस तरह से चलते रहे, जो भी ओड प्लेसेस पे है उसको रिमूव करते रहे, तो बताइए लास्ट में नंबर क्या बचेगा। ये क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। वीडियो पॉज कर लीजिए, मैं तो आंसर बता देता हूं। मेरा आंसर देखिए, पहला स्टेप में मैंने वन टू थ्री हंड्रेड लिखा, टोटल थ्री हंड्रेड नंबर है। और ओड प्लेसेस वाले अगर मैं रिमूव कर देता हूं, जो जो ओड प्लेसेस है, कुल मिला के ओड नंबर है, वो भैया 150 नंबर पीछे बचेंगे। फिर अब मैं रिमूव करने वाला हूं ओड प्लेसेस पे, यानी कि ये भी वन प्लेस पे आ रहा है, ये भी वन प्लेस पे आ रहा है, जो ओड प्लेसेस पे आ रहा है इनको मैं हटाऊंगा तो पीछे जो बचे ना वो बचा यहां से फोर बचा, यहां से एट बचा, चार चार का गैप बचा। अब ये ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है टोटल नंबर कितने बचे। भैया 300 है, आधे ओड आधे इवन होते हैं, 150 बचे, 150 आधे ओड आधे इवन 75 बचे। अब इनको ओड प्लेसेस को हटा देंगे तो ये बचा 820, और आप एग्री करोगे 8 और उसके बाद 16 और 8 8 का गैप बचा, बात बनी। और आपने ध्यान दिया 8 8 का गैप है, 8 की टेबल चल रही है। 38 क्या चीज है सर, 75 में 38 है ना वो ओड नंबर है, और भैया 37 है ना वो इवन नंबर है। तो भैया आपको मैंने यहाँ लिखा कि टोटल नंबर 38 बचे हटाने के बाद। अब देखिए थर्ट भाई 75 में से ओड नंबर कितने हैं, 38 है, तो 38 नंबर अगर हट जाते हैं और 37 जो है वो इवन नंबर है। और अगर आप नोट करें इसमें से भी मान लीजिए मैं ये हटाता हूं पहले, तो बचे तो 38 है ना ओड, तो अगर मैं नेक्स्ट स्टेप में इनको हटा देता हूं, ये हटा दिए तो 38 के अगर आप नोट करो 19 19 ओड और इवन बचेंगे ना, तो 19 जो है वो ओड बचे और 19 इवन बचे। फिर क्या किया मैंने, यहां से 16 बचा, फिर 32 आया, अब मेरे पास 19 बचे। 19 में से अगर आप नोट करो 10 नंबर तो ओड हैं और भैया जो 9 है ना वो इवन है। तो अगर आप इस तरह से करते रहोगे ना, तो अगर हटाते ओड हटाया मैंने तो देखिए यहाँ पे 10 ओड, तो ये चीज इसको करने की जरूरत नहीं, यहीं से देखो ना ये चीज हटी, राइट। तो क्या बचा अगर आप नोट करोगे, ये बचा 16 32 वाला। अब 19 में से अगर 10 ओड हट जाते हैं तो ये मेरा मानना है कि यहाँ पे 10 पीछे कितने बचेंगे, दस ओड आने के बाद में नाइन बचने चाहिए, राइट। अब ये नाइन बचेंगे तो नाइन में अगर आप देखिए आप एग्री कर रहे होगे पाँच तो ओड नंबर हैं और भैया चार इवन नंबर आएँगे, तो अगर ओड हट जाते हैं तो यहाँ पे देखा जाए तो चार बचने चाहिए, राइट। पीछे तो इवन नंबर ही बचेंगे ना, तो ये चार बचे, इन चारों में से भी अगर आप ओड हटा देते हो, खैर इन द सेम सीक्वेंस आप चलोगे ना तो 256 है वो आपका आंसर आता है। I hope आपको कोशिश करी है मैंने समझाने की कि हुआ क्या है। There can be another method, but मुझे लग रहा है ये मेथड इस तरह से काम कर जाता है। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। वेल, अच्छा क्वेश्चन है। एक आंट यहाँ से चलना स्टार्ट करा और यहाँ पे जाना है और हमें कह रहा है कि भैया ये बताइए what is the distance travel. देखिए सबसे पहले ये वाला डिस्टेंस यहाँ से चली तो ये डिस्टेंस थर्टी हो गया, बिल्कुल ठीक है। ये वाला डिस्टेंस टेन हो गया, बिल्कुल ठीक है। और ये वाला देखो आधा सर्कल ये, आधा सर्कल ये, तो ये तो पूरा सर्कल नहीं बन गया भाई, आधा आधा करें। और ये अगर थर्टी है ना तो इसका डायमीटर टेन, इसका डायमीटर टेन, इसका डायमीटर टेन, तो मुझे डायामीटर मिल गया किसका, सर्कल का टेन। अब मैं इनको बड़ा आसानी से निकाल देता हूँ। देखिए ये तो इजी क्वेश्चन है, कैसे करा मैंने, मैंने इस थर्टी को यहाँ लिखा, इस ट्वेंटी को यहाँ लिखा, और एक सर्कल है ये वाला आधा और ये वाला आधा, यहाँ तो रुक ही गए ना, तो पाई डी होता है। सर कई बच्चे कहते हैं सर आप टू पाई आर क्यों लिखो, एक ही तो बात है, टू और आर को डी बना दिया मैंने और डायामीटर मैंने टेन रखा, तो four ten forty plus ten pi, यानी कि अगर आपका भी आंसर सी आ रहा है बिल्कुल ठीक है। चलिए क्वेश्चन टेन देखिए, ये तो भैया मैथ्स का कम जीके का ज़्यादा लग रहा है। Which Indian mathematics famously known as Euler spoiler. देखिए आपने शायद कई बच्चों ने नहीं पढ़ा होता है, ये टेंथ का आंसर बी है और एस एस श्रीखंड करके मैथमेटिशियन हुए हैं हमारे, उन्होंने यूलर का, यूलर अगर देखिए पहले अगर आपको यूलर का ही नहीं पता तो फिर आप ये भी नहीं पता लगा पाओगे कि यूलर स्पॉइलर क्यों कहते हैं इनको। इनका जो काम था उनको यूलर की जो, जो भी, अ, बुक आई थी, जो भी उन्होंने स्टेटमेंट दी थी, उसके ऊपर उसके अगेंस्ट में लिखा था। स्पॉइलर कहते हैं, डिटेल में कभी बताऊँगा कि ये क्यों इसको स्पॉइलर कहते हैं। फिलहाल आंसर भी ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ओके चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन करते हैं। बड़ा इजी क्वेश्चन मानता हूं मैं। <clears throat> कहता है कि भाई ऑब्जर्व द पैटर्न, दो डेबिट कार्ड पे पैटर्न है, हमें बताना है यहाँ क्या आएगा।
देखिए, पहले तो मैं आंसर की बात करूँ तो आपने ध्यान दिया इसका डबल हो रहा है, जीरो फाइव का डबल टेन, टेन का डबल ट्वेंटी, ट्वेंटी का डबल फोर्टी, फोर्टी का डबल एटी। यहाँ पे पैटर्न देखते हैं, जीरो टू का डबल तीन, यानी कि मल्टीप्लाई बाई थ्री हो रहा है। जीरो सिक्स का डबल एटीन, एटीन का double twenty four, fifty four, fifty four का ट्रिपल सॉरी, और इसका भी यानी कि वन सिक्स टू को मैं तीन बार मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मल्टीप्लाई करने पर मेरा आंसर आ जाता है फोर एटी सिक्स। आपको इसमें एग्री करोगे सिर्फ और सिर्फ ये मल्टीप्लाई तीन से करना था, और मेरा मानना है ये आपको समझ में आया होगा। चलें क्वेश्चन ट्वेल्व देखते हैं। वेल, काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ये क्या कह रहे हैं, कहता है कि भैया हर फ्रेंड को इनवाइट कर रहा है वो। पहले रिंग पे एक फ्रेंड आया, अगली बार डोर बेल बली ना तो उससे कह रहा है कि भाई ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स आया और दो ज्यादा थे उससे, अंडरलाइन कर रहा हूं मैं, और total eight time door bell बजती हैं। हमसे पूछा है टोटल भैया फ्रेंड कितने आए हैं पार्टी में। डन। चलिए आंसर की बात बताता हूँ कि भैया आंसर कैसे निकालेंगे। आप एग्री कर रहे हो, सबसे पहले मैंने डोरबेल लिखा और भैया ये लिखा आंसर। देखिए कैसे, वन डोरबेल पे वन ही दोस्त आया था, सेकंड वाली पे दो ज़्यादा आए हैं तो थ्री हो गई, यानी कि इससे दो ज़्यादा है ना पीछे, थर्ड वाले पे इससे दो ज़्यादा आए हैं, इस फोर्थ वाली पे इससे दो ज़्यादा आए हैं, और टोटल एट बजी, तो इस तरह से करके हमने एट लिख लिया। अब आपको इनका सम निकालना था, तो अगर आपको ध्यान हो ये सारे ओड नंबर हैं, ओड नंबर जितने होते हैं ना उसका सम का फार्मूला एन स्क्वायर, यानी कि एट है यहाँ पे तो एट का स्क्वायर कर दो, सिक्सटी फोर है ना वो आपका आंसर आया है। सर ये मैं एन स्क्वायर से नहीं निकालूं तो कोई बात नहीं, इनको आप ऐड करके देख लीजिए, सिक्सटी फोर से आंसर आ जाएगा। बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पढ़ते हैं, क्या है। अच्छा क्वेश्चन है भैया। कहता है भैया सोमू है ना, उसकी एज है एक्स, और भैया सिस्टर जो है ना, ध्यान रखना वो एल्डर सिस्टर है, वो वाई है। तो एक चीज तो कंफर्म है कि भैया ये एल्डर है तो एक्स और वाई तो ग्रेटर होगा ही होगा, तो ये बात तो सही कह रहा है, ठीक है। और वाई माइनस एक्स है ना वो जीरो तो हो ही नहीं सकता, तो ये भी बात सही है भैया। ये कह रहा है which of the following is not true, ये ध्यान में रखना, ये not true कह रहा है। और भैया एक्स माइनस वाई नेगेटिव आएगा, ये भी सही है। आपका आंसर है ए। सर कैसे, अगर मान लीजिए थोड़ी देर करके देखते हैं, इसकी एज मान लीजिए टू है, इसकी सिस्टर की एज है ना वो मान लीजिए थोड़ी देर के लिए फोर है, तो अगर आप नोट करेंगे तो एज का क्यूब करने पर बराबर आए, बिल्कुल गलत बात है। इसका क्यूब बराबर करोगे, ये तो साफ दे रखा है, बराबर थोड़ी है। तो ए है वो बिल्कुल ठीक आंसर है, ये तीनों करेक्ट हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इसमें दो नए वर्ड आए हैं, एक आया है एम्बीग्राम और एक है पैलिंड्रोम। पैलिंड्रोम नंबर है ना, वो ऐसे होते थे जैसे डैड, आगे से पढ़ो पीछे से पढ़ो, मैडम, तो ऐसे वर्ड को पैलिंड्रोम कहते थे। तो ये नंबर जैसे 121 ये पैलिंड्रोम है। पहली बार नया जो चीज आया ना वो एम्बीग्राम आया है। एम्बीग्राम कहता है, कहता है भाई अपसाइड डाउन है ना, ये कहता है अगर आई लिखा है ना तो इसका रिफ्लेक्शन करोगे वो भी आई दिखेगा, तो ऐसे नंबर को एम्बीग्राम कहते हैं। कहता है डेट ही है ना इन द पिक्चर बिलो, वो कौन सा सही है। तो अगर आप देखो, देखो one two zero one two zero two two, ये भैया एम बी पैलिंड्रोम तो है ही है। फिर अगर मैं इसका इमेज ले लूं तो इमेज भी बिल्कुल वैसा ही, यानी कि इस केस में जो आंसर है ना बोथ पैलिंड्रोम और एम्बीग्राम वो होगा। अगर आपने भी सी को टिक करा है देन इट इज राइट. बात बनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन फिफ्टींथ की बात करते हैं। क्या कह रहे हैं, कहता है भाई grocer buys two variety of X और वाई है, दो वैरायटी हैं। एक्स का जो रेट है ना वो भैया ए रुपए के जी दे रखा है, ये बी रुपीज पर के जी दे रखा है। फिर उन्होंने इन दोनों को मिक्स कर दिया और जो भैया मिक्स करने के बाद उन्होंने सेल कराना वो सी रुपीज पर के जी के हिसाब से सेल कर दिया। हमें निकालो what is the ratio variety X to the variety in the mixture, ratio निकालना है। देखिए इसने एक चीज नहीं दे रखी कि भैया कितना कीजिए एक्स का, मैं समझाता हूं, पहले आपने कर लिया हो तो। देखिए हम ऐसा करते हैं, मैं मान लेता हूं कि भैया ये जो एक्स क्वांटिटी है ना, एक्स जो वैरायटी है वो एक्स केजी ले ली, वाई वैरायटी वो वाई केजी ले ली। फिर इसने कह रहा है कि भाई एक्स का जो रेट है ना वो है ए रुपीज पर केजी, और अगर आप दो देखो तो वाई का है बी रुपीज पर केजी। तो आप पता है क्वांटिटी को और इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो टोटल कॉस्ट आ जाएगी। यानी कि ये मैं अगर इसका Solution बता रहा हूं मैं कैसे निकाला, इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स ए आया, इसको भी दोनों को मल्टीप्लाई किया, बी वाई आया। अब ये दोनों मैंने अगर ऐड कर दूं तो ये कहता है कि भाई मिक्स करने के बाद ना जो रेट बनाना नया वो सी रुपीज पर केजी हुआ, तो एक्स प्लस वाई तो क्वांटिटी होगी और सी रुपीज यानी कि सी से मल्टीप्लाई किया। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई कर देता हूं तो मेरा आंसर आ जाना चाहिए। कैसे आएगा, मैंने मल्टीप्लाई करा एक्स सी वाई सी और ये एक्स सी है मैं यहाँ पे ले गया, ट्रांसपोज कर दिया और बी वाई को मैं यहाँ ले आया, तो बी वाई जो है वो नेगेटिव का हो गया। इन दोनों में एक्स कॉमन है, बिल्कुल ठीक है, इन दोनों में वाई कॉमन है। फिर मैंने ना एक्स और, क्योंकि देखो रेशियो पूछा, what is a ratio, तो एक्स अपॉन वाई का रेशियो निकालना है, तो भैया वाई इसके नीचे लेके आ गया मैं, आ गया, तो सी माइनस बी और इसको नीचे ले गया। ये मैंने क्या करा है, नेगेटिव साइन कॉमन ले लिया, माइनस वन कॉमन यहाँ पे लिया, माइनस वन कॉमन यहाँ पे लिया, एक्स अपॉन वाई का रेशियो आ गया, B minus C, C minus A. देखिए ये रहा, अगर आपका भी आंसर सी है ना, बिल्कुल करेक्ट है। बात समझ में आई? चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। देखिए ये बड़ा कई बार बच्चे कंफ्यूजन करते हैं, कहते हैं which Indian mathematician was the first to start use of rules on operation of zero. ये इन्वेंट की बात नहीं कर रहा, कहता है भाई जीरो के जो ऑपरेशन है ना उनको किसने स्टेट करा था। तो अक्सर बच्चे आर्यभट्ट लिख देते हैं, लेकिन ये अकेला ऐसा क्वेश्चन है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ब्रह्मगुप्ता है ना वो आंसर आएगा। क्लियर हुई बात? जीरो का नाम आते आर्यभट्ट का आता है, but the one who state rules on the operation of zero. तो ये सिक्सटीन्थ क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ये क्या क्वेश्चन है, कह रहा है कि भैया एक when passenger train maintain a constant speed this one. अच्छा क्वेश्चन है, ये समझाता हूं, चलिए आप पढ़ लीजिए इसको, आपने सोल्व कर लिया हो तो बताता हूं। हमसे कह रहा है कि वो एक लीटर में चार किलोमीटर कवर करता है, पहली चीज, और कहता है कि 200 लीटर फुल है उसका टैंक, डन। और बताना है कि भैया अगर उसने टी आवर्स का ट्रिप करा है तो कौन सी इक्वेशन इसको सेटिस्फाई करेगी। देखिए आपने आंसर कर लिया तो मैं समझाता हूं आपको। ये एग्री करो, वन आवर की में 60 किलोमीटर जा रहा है सर, ये देखो स्पीड है वन आवर में। अब मैं आपको टी आर में पूछा है ना, तो टी आवर्स के लिए आप मानते हो मैं 60 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 60 टी यानी कि 60 इंटू टी किलोमीटर उसने कवर कर लिया। फिर मैंने देखा यार नीचे जो इसने लिखा है ना, एक लीटर यानी कि चार किलोमीटर कवर करने के लिए कंजप्शन ऑफ ऑयल होता है वन लीटर, वन किलोमीटर के निकाला तो वन बाई फोर हो गया, सिक्सटी टी किलोमीटर के लिए निकाला तो सिक्सटी टी अपॉन फोर करा तो फिफ्टीन टी। टोटल उसकी फ्यूल टैंक में टू हंड्रेड है। कहता है विच, देखो इसमें लाइन पढ़ना, which one of the following given equation represent the relation between 200 total था उसमें से 15 टी जो फ्यूल यूज हो गया, तो 200 में से 15 टी मैं माइनस कर दूं, ये वाला जो सी है ना सेवनटीन्थ का, वो बिल्कुल करेक्ट होगा।
बात समझ में? टोटल इतना था, ये तो कंज्यूम हो चुका है ना, तो इसको मैंने 15T को 200 में से माइनस कर दिया। So this is a left C answer. Eighteenth question देखते हैं, बड़ा मजेदार क्वेश्चन लगा भाई मुझे तो। कहता भाई इसको जूम कर दिया, which one of the will not change. ठीक है, चलिए आंसर की बात करता हूं। देखिए angle between A and B है ना, वो नहीं चेंज होगा, तो मेरा आंसर एटीन्थ का डी है। आप बोलो सर समझाओ कैसे? भैया एक सीधी सी बात है, मान लीजिए मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इस इक्विलेटरल ट्रायंगल में आप सबको पता है सारे एंगल 60 होते हैं, बिल्कुल 60 होते हैं। अगर मैं इसको जूम भी कर दूं, बड़ी भी बना दूं, तो एंगल जो है ना वो सेम होता है। एक्चुअल में एंगल साइड की लेंथ पे नहीं डिपेंड करता, अमाउंट ऑफ टर्न होता है। तो सिम सेम वे में एंगल है ना वो नहीं चेंज होगा। D is the right answer. अगला ले लेते हैं नाइनटीन्थ क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन बताता हूँ क्या कह रहे हैं। कहता है भाई एक एम्प्लाई में थर्टी फाइव एम्प्लाइज में से फिफ्टीन मैन है, ट्वेंटी वोमेन है, और कहता है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। चलिए तो एक एग्जाम्पल से समझाओ कि मैंने क्या करा, एवरेज सैलरी की बात कर रहा है तो मैं आंसर बता देता हूं। देखिए कि क्या कह रहे हैं भैया, फिफ्टीन मैन है और ट्वेंटी वोमेन है ना, एवरेज निकालते फिफ्टीन मैन का फिफ्टीन में सैलरी का सम को फिफ्टीन से डिवाइड किया, वोमेन के केस में वोमेन की सैलरी का सम को ट्वेंटी से डिवाइड किया, और ये कहता है दोनों बराबर हैं, सेम एज the, दोनों बराबर कर दिए। अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ट्वेंटी इंटू मेन सैलरी, ठीक है, और ये बराबर हो जाएगा फिफ्टीन जो है वो वोमेन सैलरी। अच्छा फिफ्टीन और ये बराबर होगी तो ये दोनों बराबर है, इसको ध्यान देना। एक ऐसा नंबर, ये सैलरी है जिसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करें और इसको फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करें तो ये मेन सैलरी कम होगी, तभी तो इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करके इसको बराबर ला रहे हैं। तो ये कहते हैं sum of sal men salary is less than that women. अगर आपका ए ऑप्शन है तो बिल्कुल ठीक होगा। सर कैसे आप समझाओ मैं वापस, भाई मैं आपको ये कहूं कि सिक्स इंटू फोर बराबर है एट इंटू थ्री। अगर मान लीजिए एट है, बड़ा नंबर है, तो उसके बगल वाला छोटा होगा, और ये सिक्स है, ये छोटा नंबर है तो इसके बगल वाला बड़ा है, तो ये फिफ्टीन और ट्वेंटी में ये बड़ा नंबर है तो ये मेन सैलरी छोटी होगी, इसलिए मैंने ए पे टिक करा है।
ट्वेंटी क्वेश्चन देख लेते हैं। बोल, मजेदार क्वेश्चन है भैया ये तो। कहता है भैया दो सर्कल हैं, डायामीटर दे रखा है, बी का बी दे रखा है, ए का दे रखा है ये, और हमसे कह रहा है ये सी है, इन दोनों के बीच में ये सी है। हमसे कह रहा है what is the distance between P Q, यानी कि ये ब्लू वाला डिस्टेंस निकालना है। आपने कर लिया? चलिए मैं अपना आंसर बताता हूँ। वेल, मेरा आंसर हो जाएगा, इसमें मैं आपको समझाता हूँ। देखिए डाया मुझे ना निकालना है कौन से वाला, मैं इसको थोड़ा सा इससे करता हूँ, पी क्यू डिस्टेंस निकालना है, राइट। ये पी क्यू डिस्टेंस है ना, यही तो कह रहा है then the distance between their centre. पहले ये बताइए बड़े वाले का जो डायामीटर है वो ए है ना, तो रेडियस ए बाई टू। अगर मैं पी एक्स जो है ना उसमें से ये जो पी एक्स डिस्टेंस में से ये एक्स क्यू माइनस कर दूं तो बात बन जाएगा क्या? बिल्कुल बन जाएगा। यानी कि ये क्यू एक्स माइनस करने वाला हूं मैं पी एक्स में से, तो पी एक्स तो पता है भैया रेडियस है बड़े वाले सर्कल की। अब ये जो क्यू एक्स है ना, ये देखिए इसमें दो है, ये तो हो गया बी बाई टू और ये हो गया सी, तो ये दोनों माइनस करता हूं, बी बाई टू भी माइनस करता हूं और सी भी माइनस करता हूं। अगर मैं वन बाई टू एलसीएम ले लेता हूं तो ए माइनस में बी माइनस टू सी बना, ये है मेरा आंसर। देखते हैं कौन सा है, A minus B minus two, यानी कि ट्वेंटियथ का डी आंसर आ रहा है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्या क्वेश्चन कर रहे हैं। कहता है boy can run at the speed given है हमें, ठीक है भैया, और वन किलोमीटर डिस्टेंस गिवन है। तो पहले एक मिनट आप ले लीजिए, मैं अपना आंसर बता देता हूँ। चलिए मेरा आंसर देखिए, अगर आपने वीडियो पॉज करके इसको कर लिया है तो। देखिए मैं ना फिगर बना लिया आपको ये समझाने के लिए, और ये फिगर कैसे बनाई कि भाई मैंने ये कहा है कि इनिशियली ओल्ड स्पीड तो भैया की पी किलोमीटर पर आवर थी, बिल्कुल जी, एक किलोमीटर का डिस्टेंस है, बिल्कुल है। फिर भैया कहता है कि रिड्यूस बाई क्यू, तो ये कह रहा है पहले पी थी ना तो पी माइनस क्यू हो गया। तो यार ये तो बड़ा आसान है, कैसे? आपको सिर्फ एक फार्मूला पता होना चाहिए, ये फार्मूला, स्पीड पता मिल गई हमें, टाइम मिल गया, डिस्टेंस होता है speed into time, distance one kilometre है, स्पीड मैंने लिख दी, टाइम are है और आर को मैं वहां कर दूंगा, तो ये देखिए ए ऑप्शन जैसा बिल्कुल बन रहा है। अगर आपका भी आंसर ए है ना तो बिल्कुल करेक्ट है, बात बनी। चलिए ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा मजेदार क्वेश्चन है भाई ये तो।
कहता भाई Ram has filled his bike fuel to maximum. ये कई बच्चे भूल जाते हैं, ध्यान में रखना भाई, इसको ध्यान से पढ़ना है आपको। 15 लीटर है कैपेसिटी और माइलेज है 80 किलोमीटर पर लीटर। और कहता है कि भैया वो कुछ दिन चला, ये बताइए how much distance he covered. इतना खाली हुआ है, टोटल 15 है ना, तो आप मानते हो कि ये यहाँ से यहाँ तक जो है ना, मैंने इसको करा 15 को डिवाइड किया तो ये एक जो पॉइंट है ना वो 2.5 लीटर का आया, 2.5, 2.5, 2.5, ठीक है। आप बोलो सर ये कैसे निकाला आपने 2.5? आप देखिए 2.5 है ना, ये मैंने इस तरह से निकाला कि भैया 2.5 1 2 3 4 5 6, और ये 6 से करोगे तो 15 को 6 से करोगे तो 2.5 आता है। इतना यानी कि ये 5 लीटर कंज्यूम हो चुका है, बचा कितना है, 10 लीटर बचा है। लेकिन हमें तो कंज्यूम वाले से लेना देना है। तो लीजिए समझाता हूं आंसर क्या आया। देखो भैया मैक्सिमम 15 लीटर था, 5 लीटर कंज्यूम हुआ है, एक लीटर में 80 किलोमीटर गाड़ी चली तो 5 लीटर में 80 इंटू फाइव, अगर आपका आंसर 400 है बिल्कुल सही है। बात सुनी, आपको ये पता करना था कि कितना पेट्रोल चला गया, 5 लीटर गया है भाई। एक जो ये स्लोट है ना ये 2.5 का है। सर ये 2.5 कैसे आया भैया, 15 को मैंने 6 से डिवाइड किया तो 2.5 आया, 6 ही तो है ये स्पेस, 1 2 3 4 5 6। मेरा मानना है ये भी इजी है। ट्वेंटी थर्ड देखते हैं। ये भैया एक्चुअल में देखा जाए तो कैलकुलेशन नहीं है तो आपकी जनरल अवेयरनेस कहता है। गणित शास्त्र टर्म गोमूत्रिका is a method discover Indian math Bhaskaracharya ने। अगर किसी को नहीं पता है तो बता देता हूं, 23 का ए है, मल्टीप्लिकेशन मेथड है ना, वो उन्होंने बताया था। ये कैलकुलेशन नहीं है तो भैया आपकी जीके काम कर रही है यहाँ पे। डन। चलिए आगे ले लेते हैं 24 और भी मजेदार है। कहता भाई पैटर्न को ऑब्जर्व करो, बिल्कुल ठीक है। फोर्थ फिगर बतानी है। ये जीरो परसेंट है, यानी कि मैंने तो ये समझ में आया कि भैया ये एम्प्टी स्पेस है ना, उसकी बता रहा है परसेंटेज। सर कैसे पता किया, यहाँ जीरो है, यहाँ फिफ्टी फिफ्टी हो गया। देखिए ध्यान से देखिए फिफ्टी फिफ्टी। फिर इसके भी अगर आप चार टुकड़े करते हो ना तो ये देखिए ये ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है ना वो एम्प्टी स्पेस की बताता है। यहाँ तो हंड्रेड परसेंट ही है। अगर आपका आंसर सी है हंड्रेड परसेंट, बिल्कुल ठीक है। चलिए ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन चलते हैं। वेल ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में तो सीक्वेंस है। मैं अक्सर बच्चों को कहता हूँ कि भैया सीक्वेंस वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो देखिए आपने अगर कर लिया हो तो मैं बताऊँ, जब मैंने ध्यान से देखा तो मुझे एक्चुअल में एज ए मैथ्स टीचर है ना, ये सीरीज देखते ही क्यूब ही याद है, स्क्वेयर और क्यूब को मैंने याद रखा है, ठीक है। तो मैंने देखा यार ये तो देखा जाए तो ये नंबर है ना, ये नाइन का क्यूब से आसपास है। तो एक पैटर्न मिला मुझे, क्या पैटर्न मिला बताता हूँ आपको। पैटर्न मिला, इसको मैं नाइन का क्यूब इंटू टू कर दूँ, भैया नाइन का क्यूब होता है सेवन टू नाइन, उसमें से टू माइनस किया है तो ये आया। फिर अगर आपने आगे देखा होगा ये होता है टेन का क्यूब माइनस टू, टेन का क्यूब होता है वन थाउजेंड, उसमें से भी टू माइनस किया हुआ है। ये होता है इलेवन का क्यूब माइनस टू, ये फिर ओबियसली ट्वेल्व का क्यूब माइनस टू आएगा, ये ट्वेल्व का क्यूब भैया वन सेवन टू एट होता है। तो अगर आपका भी आंसर वन सेवन टू सिक्स है, बिल्कुल ठीक है। तो अक्सर याद रखना, यहाँ पे एक ही चीज़ कहूँगा मैं कि आपको स्क्वेयर और क्यूब याद रखना है। स्क्वेयर कोशिश करना वन से लेके थर्टी तक और क्यूब भैया वन से लेके ट्वेंटी तक है तो भी चल जाएगा, ठीक है। चलिए ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन चलते हैं, मेरा फेवरेट है भैया, मैंने क्लास में ये बहुत बार पूछा, इंपॉर्टेंट मार्क कर देता हूं। कहता है कि क्वेश्चन में कह रहा है कि भैया ये दो हैं, P Q R S is a square और आगे एक रेक्टेंगल प्लैंक है, ये प्लैंक है अंदर वाला जिसके ऊपर है ना, मैं अभी रेड से कर रहा हूँ ना, ये प्लैंक है और ये प्लैंक के चारों कॉर्नर जो स्क्वेयर से टच हो रखे हैं, A B C D is a plank और डायगोनल ऑफ ए स्क्वेयर, ठीक है। हमसे कह रहा है what is the area of the plank, इसका एरिया निकालना है। यार एरिया तो तब निकल जाए जब लेंथ और ब्रेड्थ मिले। तो चलिए ये ब्रेड्थ तो मिल गई, अगर आप ध्यान दो तो ब्रेड्थ तो टू रूट टू मिल गई, बिल्कुल ठीक है भैया, इसकी जगह पे टू रूट टू आ जाएगा। लेकिन लेंथ कैसे निकालें? तो एक चीज देखो इसने क्या लिखा है कि edges are equally inclined to adjacent side. Equally inclined का मतलब था कि भैया ये एंगल दोनों बराबर हैं, ठीक है, ये दोनों बराबर हैं, ये दोनों बराबर हैं, तो ये साइड भी तो बराबर हुई, ये बचा हुआ पोर्शन भी तो बराबर हो गया, यानी कि ये वाला पोर्शन, यानी कि ये दोनों बराबर हो गए एक तरह से। डन सर, फिर करना ना आंसर कैसे निकाला, बिल्कुल बताता हूं। सबसे पहले मैंने इसको क्या क्या वो समझाता हूं आपको।
मैंने ट्रायंगल ली ए पी बी, ये ट्रायंगल ली। इस ट्रायंगल में अगर मैं एक साइड को ए मान लेता हूँ, दूसरी भी ए होगी, और ये वाली टू रूट टू पता है। तो आप ये बताओ, अगर आपको समझ में आ गया होगा तो पाइथागोरस थ्योरम मैंने लगाई, इसमें लगाई ए स्क्वेयर प्लस में ए स्क्वेयर और ये बराबर है टू रूट टू का स्क्वेयर, तो रूट टू का स्क्वेयर टू होता है, ए और ये टू ए स्क्वेयर होता है, यहाँ से मुझे ए मिल गया। ए मेरा ये है वन, अरे ये वन है तो टोटल एट है, तो ये भैया सेवन बन गया, ये सेवन बचा तो ये भी सेवन बचा, मुझे तो किसी तरह से ये मिल जाए तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। इस ट्रायंगल में जिसमें मैं आउटलाइन कर रहा हूं, इसमें मेरी दो साइड सेवन सेवन है, और भैया इसमें से मैंने निकाला बी डी, ये बी डी निकल गया पाइथागोरस थ्योरम से, बी डी मिल गया तो भैया लेंथ मिल गई, तो ये लेंथ मेरी आई सेवन रूट टू। इन दोनों को सेवन रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई किया, अगर आपका आंसर भी फोर्टीन आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा क्वेश्चन था। चलिए ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, ये इजी है भैया। कहता है इस डायग्राम में cylindrical bucket is placed under a tap which is dripping at a constant speed, which one of the, देखिए पहली चीज तो पानी तो गिर रहा है, ये टाइम है अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा तो, और ये वाटर लेवल है भैया। अब वाटर लेवल तो भैया एक टाइम भरने के बाद तो बाहर गिरना शुरू हो जाएगा, बढ़ेगा तो नहीं। तो आप नोट करना इस केस में मेरा आंसर है कि टाइम बढ़ा तो ये सेम रेट से बढ़ता रहा बढ़ता रहा और फिर बिल्कुल बाहर गिरेगा। तो अगर आपका आंसर भी बी है तो बिल्कुल ठीक है, और ये लीजिए B answer is right. Twenty eight question देख लेते हैं। अगेन कहते हैं ना कि इंपॉर्टेंट मार्क इसलिए कर रहा हूं, मेरा फेवरेट है। कहता है कि भैया कैनवस को फोल्ड करा, फोल्ड करा तो what is the, what will be the area of the highlighted portion, इसका एरिया निकालना है, ये जो शेडेड रीजन है ना। ठीक है भैया, चलो कैसे करते हैं। देखिए अगर ये थ्री वाला फोल्ड करा यहां तक तो आप मानते हो ये थ्री होगा, ये लेंथ थ्री होगी, ठीक है, फोल्ड करके देख लीजिए पेपर। ये थ्री है तो भैया ये भी थ्री होगी, ये थ्री है तो टोटल फाइव है तो टू बचा, ये टू बचा तो भैया मतलब ये टू आ गया, इसको फोल्ड करेंगे तो ये भी टू बचा, तो ये तो यार टोटल थ्री है। भैया टू कैसे बचा, ये जो फोल्ड हुआ ना तो ये यहां तक टच हुआ है, तो ये एक स्क्वायर है, तो टोटल अगर थ्री है, थ्री में से टू ये है तो वन ये बचा। अब मुझे ये जो ब्लैक वाला स्पेस है ना, इसकी लेंथ मिल गई टू, इसकी ब्रेड्थ मिल गई वन। अगर लेंथ और ब्रेड्थ मिल जाती है तो एरिया जो है वो टू इंटू वन करा तो टू इंटू वन मेरा आंसर आ गया ए ऑप्शन।
बात बनी। चलिए 29 क्वेश्चन करते हैं। वेल, ये तो भैया एनसीईआरटी में भी फार्मूला है। आपको पता होगा कि किसी भी ट्रायंगल में जो थर्ड साइड है ना, अगर दो साइड दे रखी है तो थर्ड साइड निकालने का फार्मूला है कि भैया थर्ड साइड है ना, वो आएगी किसके बीच में, डिफरेंस से तो ज्यादा बड़ी हो गई, यानी कि दो साइड का डिफरेंस से ज्यादा बड़ा होगा, 7.8 और 1.2 के डिफरेंस से तो बड़ा होगा, ये लीजिए बड़ा है, और सम से छोटा होगा। इन दोनों को ऐड करा और इन दोनों का डिफरेंस निकाला, तो इस इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को मैंने निकाला तो मेरा आंसर मैच कर रहा है डी के साथ। अगर आपका भी आंसर डी आ रहा है then it is right. 29 question, I hope D. चलिए थर्टीएथ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वेल, काफी इजी क्वेश्चन है। कहते हैं what is a least number पे ध्यान में रखना। कहते हैं least number if a number is eight और 11 दोनों से डिविजिबल होना चाहिए। देखिए पहले 8 से बात करते हैं। जिस बच्चे को याद है कि 8 से डिविजिबल होते हैं अगर लास्ट के 3 डिजिट 8 की टेबल में आए, डन। तो भैया 8 का डिविजिबिलिटी टेस्ट ये था। लास्ट के 3 डिजिट लिए मैंने, इसको 8 से डिवाइड किया, 2 बचा। अब ये देखिए मैंने पुट करना कर, एन की जगह पे क्या पुट करूं, एन अगर भैया 0 1 2 3 4 रखने पे काम बन जाता है, 24 हो जाएगा ना, और 24 अगर ये हो जाएगा तो बड़ा इजीली 24 3 आ जाएगा। तो एन तो भैया दो जगह 24, एन 4 है, एक मतलब ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, राइट। अब बात करते हैं 11 का। आपको पता होगा 11 वाला डिविजिबिलिटी टेस्ट है ना, वो है कि भैया ओड प्लेसेस और इवन प्लेसेस का निकालना है। सर कैसे? देखिए ये जो नंबर है ना, इस नंबर में मैंने क्या करा, ओड प्लेसेस का सम निकाला एम नाइन एट और ये आया एम प्लस ट्वेंटी फाइव। फिर ये जो रिमेनिंग प्लेसेस बची ना, इनका निकाला सम और इनका सम निकाला तो एन, तो एन तो वैल्यू 4 है ना, तो देखा जाए तो ये ब्रैकेट तो भैया 20 बन गया ना, 16। तो जब मैंने 20 माइनस किया तो ये जो डिफरेंस है ना, डिविजिबिलिटी टेस्ट 11 का क्या है, जो डिफरेंस है या तो 0 हो या 11 हो या 22 हो, लेकिन 0 तो यहाँ होना का तुक ही नहीं था। अब ये m plus five eleven आएगा, भैया 0 तो तब होना जब m negative हो, लेकिन m negative थोड़ी है। तो मैंने m list value 6 put करी, 6 पुट करने पर ये देखिए m six N four C answer जो है वो मेरा आ गया। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, कहते हैं फिर नंबर ए एक्सीड का मतलब भैया प्लस होता है another number B by X percent. ये कुल ये कहना चाह रहा है कुल मिला के, अगर एक नंबर है ना वो ग्रेटर है बी से, और वो भी बी से कितना ग्रेटर है एक्स परसेंट। अच्छा, अक्सर बच्चे पूछते हैं एक्स परसेंट ऑफ what, तो ये ध्यान में रखना, ये कहना चाह रहा है कि भैया जो एक्स परसेंट है ना वो एक्चुअल में बी का ही है, एक्स परसेंट ऑफ बी। ये अक्सर बच्चे पूछते हैं कि सर इसका क्या मीनिंग है, ठीक है, तो इनमें से हमें करेक्ट बताना है। ठीक है भैया, कोई बड़ी बात नहीं है। I hope percentage का आपको पता ही है, पहले आपने कर लिया है तो लीजिए मैं आंसर बता देता हूं। आप एग्री कर रहे हो एक्स परसेंट ऑफ बी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि x by hundred of B, B मैंने कॉमन ले लिया, देखिए बी यहाँ पे भी प्रेजेंट है, यहाँ पे भी प्रेजेंट है। अगर आपका आंसर डी आ गया है तो बिल्कुल ठीक है। बात समझ में आई? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात करते हैं। वेल, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कहते हैं person invest money in three different investment. देखिए इसने ये नहीं कहा कितना कितना पैसा, मान लीजिए उसने एक जगह पे एक्स रुपीज, एक दूसरे पे वाई और एक पे जेड, तीन तरह के अमाउंट उसने, पहला अमाउंट सिक्स इयर्स के लिए, दूसरा टेन इयर्स के लिए और थर्ड है वो भैया ट्वेल्व इयर्स के लिए दिया, और रेट भी दे रखा है टेन परसेंट ट्वेंटी। कहते हैं भैया ऑन मैच्योरिटी रिस्क, ये काम की चीज है, सेम इंटरेस्ट है ऑन ईच इन्वेस्टमेंट। अब सिंपल इंटरेस्ट की बात कह रहा है भैया, ये सेम इंटरेस्ट, यहाँ पे कंपाउंड की बात नहीं हो रही, ये सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला है। ठीक है, चलिए मैं आपको बताता हूं। मैं तीनों का यानी कि प्रिंसिपल मान लेता हूं, पहले का एक्स है, वाई है, जेड है, और तीनों का प्रिंसिपल निकाल के इक्वेट कर देता हूं। सर क्या करा है आपने, मैंने पहले केस में, सेकंड केस में और थर्ड केस में ना P R T upon hundred लगाया। अब ये हंड्रेड तो तीनों में ही है, इसको मैं हटा देता हूं। जब मैं ये हटाऊंगा ना तो जो मेरे पास बचेगा ना रेशियो, देखिए वो बड़ा मजेदार है। क्या कह रहा है वो, ये सिक्सटी एक्स बचा। अब ये तीनों बराबर हैं तो ओबियसली एक्स की वैल्यू है ना वो भैया ज्यादा होगी, वो किससे, वाई और जेड से। तो मैंने बी ऑप्शन डाल के देखा कि बिल्कुल सही काम कर रहा है बी ऑप्शन। कैसे, एक्स अगर मैंने सिक्स रखा तो भैया ये आ गया थ्री सिक्सटी, और वाई अगर थ्री लिया तो ये भी थ्री सिक्सटी है, और ये टू लिया तो वह थ्री सिक्सटी, यानी कि तीनों बराबर आ रहे हैं। तो ये जनरल कॉमन सेंस का क्वेश्चन था, I hope आपको क्लिक करा होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है।
कहता है भैया in 16 minutes time how many degrees will the minute hand और our hand है ना, उसके बीच में हमें कितनी डिग्री का एंगल बना वो निकालना है। ऐसे क्वेश्चन में मैं तो डायग्राम बना लेता हूँ। देखिए मैंने डायग्राम बनाया और ये डायग्राम बना लिया, ये आपको थोड़ी सी हेल्प करेगा डायग्राम बनाने में। देखिए कैसे, आपने ध्यान दिया 16 मिनट कह रहा है ना भैया, यहाँ से चला, ये मान लेते हैं our hand है शुरू में, राइट, और our hand यहाँ पे है और ये मिनट हैंड है। तो हमें ये जो ब्लू लाइन है ना, इन ब्लू लाइन के बीच में एंगल पता करना है। तो वैसे तो हमें पता है कि भैया 12 से लेके 15 तक ना 90 डिग्री एंगल होता है, राइट। और जैसे इसने 60 मिनट का कवर करी तो ये our hand यहाँ पे शिफ्ट हो गई और ये एंगल जो है ना एक्चुअल में देखा जाए तो 6 डिग्री होता है। ये यहाँ से यहाँ तक एंगल 30 डिग्री होता है, राइट। एक मिनट यानी कि एक मिनट हैंड लोगे तो 6 डिग्री होता है। चलो सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ, ये 90 के आसपास होगा तो 90 के आसपास होगा तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता, दूसरा लास्ट ऑप्शन, ये दो बचे मेरे पास, ठीक है। अब ये कह रहा है एक 16 मिनट में एक यहाँ पे शिफ्ट करा और ये भी यहाँ पे शिफ्ट कर जाएगा, तो 90 से थोड़ा सा कम होगा। तो ये तो आप नोट करोगे कैसे कम होगा कि भाई ये अगर एक शिफ्ट कर गया तो ये 6 डिग्री बता रहा था ना मैंने, one two three four, twenty four degree ये वाला, 30 डिग्री ये वाला, यहाँ से यहाँ तक बता रहा हूं मैं, 30 डिग्री ये वाला, यानी कि मिनिमम है ना 84 से तो ज्यादा ही होगा, तो ये भी नहीं रहा, तो मेरा आंसर 88 आया। 88 कैसे आएगा, 84 तो साफ दिख रहा है ना, और ये 4 डिग्री है ना, वो यहाँ पे ये 16 मिनट वाला कवर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा सा आगे आ जाएगा इससे 15 मिनट से भी ज्यादा। तो इसमें भी अगेन कॉमन सेंस की बात करें कि भाई आपको ये ध्यान में रखना था कि कौन सा एंगल डिग्री मेजर नहीं हो सकता। अगर आपका आंसर सी है बिल्कुल करेक्ट है, डन। चलिए क्वेश्चन 34 की बात करते हैं। वेल, ये क्लास एट्थ में फार्मूला है, फार्मूला है भाई आपको पता होगा। सर फार्मूला क्या है, कहता है कि भाई रेगुलर पॉलीगन है, ध्यान देखिए रेगुलर पॉलीगन होती है जिसकी सारी साइड्स और एंगल बराबर है, एक्सटीरियर भी बराबर होते हैं आपस में, इंटीरियर भी। दो हैं, हमसे कह रहा है कि भैया n minus one और n plus one side का ना, इनका एक्सटीरियर का डिफरेंस ही है। पहले तो फार्मूला लगाया जाए, जिस बच्चे को ये फार्मूला पता है ना उसको समझ में आ गया होगा। वन एक्सटीरियर एंगल का होता है 360 divided by number of side. तो पहले केस में n minus one side है, 360 को डिवाइड करा।
दूसरे केस में एन प्लस टू है थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे ना तो मुझे एन मिल जाएगा। और सिंप्लीफाई कैसे करते हैं लीजिए मैं बताता हूँ। सिंप्लीफाई मैंने ऐसे करा, 360 कॉमन ले लिया, कॉमन लेने के बाद ये बचा, फिर मैंने लिया इन दोनों का एलसीएम, एन प्लस टू यहाँ पे, एन माइनस यहाँ पे, और ये एन से एन कैंसिल हो जाएगा, टू प्लस में वन करेंगे यहाँ पे थ्री आया, और ये मैंने लिख दिया थ्री यहाँ पे और एन माइनस वन एन। इसको सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है, आप एक काम कर सकते हो, सब्स्टिट्यूट करके देख लो। अगर आप एन बी की वैल्यू यानी कि एन थर्टीन पुट करते हो, ये बिल्कुल सेटिस्फाई हो रहा है। फिर भी आप निकालना चाहते हो तो क्वाड्रेटिक से सोल्व भी कर सकते हो। एन की वैल्यू सिक्स थर्टीन पुट करने पर आपका आंसर आ जाता है। बात बनी। चलिए थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। सबसे इजी तो मुझे यही लगा भैया। कह रहा है कि ये बताओ जो बी है ना वो क्या होगा। बी कह रहा है ये वाला एक ऐसी क्वाड्रिलेटरल जो इसके अपोजिट साइड्स पैरेलल हो, भैया ठीक है। और फिर ये कह रहा है कि भैया अपोजिट साइड पैरेलल तो है कि एक और चीज भी कह रहा है, ये कह रहा है कि आप इसमें एडजेसेंट साइड है ना वो इक्वल हो, तो एडजेसेंट साइड इक्वल हो और पैरेलल भी हो तो ये तो रोम्बस होता है। तो अगर आपका भी आंसर सी है ना तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसमें तो कुछ था ही नहीं कैलकुलेशन पार्ट। 36 की बात करते हैं। देखिए एवरेज होता है, अगर कोई मुझसे पूछे ना एवरेज ऐसे निकालते हैं दो नंबर का A plus B divide by two, तो सर हम यहाँ क्या करेंगे भैया इन दोनों को ऐड करेंगे, यानी कि ये थ्री की पावर एटीन और थ्री की पावर ट्वेंटी वन को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे। जो लोवेस्ट पावर है ना उसको भैया एटीन ही है ना, उसको मैं कॉमन ले लूंगा। सर कॉमन कैसे ले रहे हो, चलिए बताता हूं आपको। इस 21 को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, थ्री की पावर एटीन और थ्री की power three, I think correct करें, डिवाइड बाई टू है। ये थ्री की पावर एटीन दोनों जगह है, लीजिए बाहर ले लिया, वन प्लस में थ्री की पावर थ्री बचा, थ्री की पावर थ्री भैया ट्वेंटी सेवन होता है, तो ये एक्चुअल में देखा जाए तो ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट बचा, नीचे टू है, टू से कट कर दिया, फोर्टीन इंटू थ्री की पावर एटीन। अगर आपका भी आंसर बी है बिल्कुल ठीक है, बात बनी। चलिए थर्टी सेवन की बात करते हैं।
ये इजी क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है। पहले तो आपको ये पूछ रहा है कि भाई ये नंबर बताओ, तो ये माइनस टू है ना, तो आप एग्री करोगे ये हो जाएगा माइनस टू पॉइंट वन, ये हो जाएगा माइनस टू पॉइंट टू, ये हो जाएगा माइनस टू पॉइंट थ्री, ये हो जाएगा माइनस टू पॉइंट फोर, ये हो जाएगा माइनस टू पॉइंट फाइव। तो एक चीज़ तो है कि भाई ये जो नंबर है 2.4 और 5 के बीच में आएगा, तो 2 पॉइंट आएगा ना, तो ये भी नहीं हो सकता, राइट, ये भी नहीं हो सकता। अब यहाँ पे आ जाते हैं। अब मैंने सीधी सी बात भाई 2.4 और 5 के बीच में आएगा, तो ये तो मतलब ही नहीं। तो इस केस में जो आंसर बनता है वो सी बनता है। आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में स्मार्ट वर्क दिखाना है, और स्मार्ट वर्क ये कहता है कि भाई इसको सोल्व करने से पहले ऑप्शन ही देख लो। चलिए थर्टी एट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये इजी है, ये क्या कह रहा है, फाइव डिजिट का नंबर है, राइट, और नाइन का डिविजिबिलिटी टेस्ट पूछ रहा है भैया, क्या होता है, सारे डिजिट को ऐड कर दी और अगर वो नाइन से डिविजिबल है तो यस। तो भैया इस केस में तो only one will be correct, तो कुछ करना ही नहीं था। फ्री के नंबर होते हैं, कई बार क्वेश्चन जो लास्ट वाले होते हैं वो बड़े इजी होते हैं, ये नेगेटिव वाला तो कभी होता ही नहीं भैया, तो इस केस में तो ये फॉल्स हो जाएगा, डन। तो only A option is correct. Thirty nine question भैया मजेदार क्वेश्चन है, मेरिट बनाने वाला, इंपॉर्टेंट कहूंगा मैं इसको। देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन है। कहता है which one of the following option is true. सबसे पहले मैं ना क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूं। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो m इंटू के, भैया यहाँ पे देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, m इंटू के जो है वो मेरे लेफ्ट में आ गया और राइट साइड में ये वाला पूरा और ये न्यूमरेटर दोनों को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, पक्का कुछ ना कुछ बनेगा। अब नेक्स्ट क्या बनने वाला है, ये जो टेन है ना इसको टू इंटू फाइव लिख सकता हूं। ये लीजिए भैया लिख दीजिए। सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो, देखिए बिल्कुल सीधी सी बात बता रहा हूं। ये टू इंटू फाइव आ गया, फोर्टीन को टू इंटू सेवन और रूट अलग अलग हो जाएगा, इसको थ्री इंटू फाइव, इसको थ्री इंटू सेवन। सिमिलरली ये किया है मैंने। अच्छा इसके करने के पीछे रीजन क्या है, ये रीजन है कि कॉमन आ रहा है। अगर आप ध्यान दो, कॉमन इसलिए ले रहा हूं मैं कि ये कॉमन लेने से बड़ा इजी हो गया। रूट फाइव और रूट फाइव कॉमन लूंगा ना तो यहां से इन दोनों से एक ये वाला और एक यहाँ वाले से रूट टू प्लस थ्री बना। सिमिलरली इस वाले में से रूट सेवन कॉमन लूंगा ना तो रूट टू प्लस थ्री बना। सिमिलरली इसमें अगर आप देखो रूट टू कॉमन ले लेते हैं, इन दोनों से ही ले लो तो मेरा ये नेगेटिव अंदर रहेगा। अच्छा इसमें नेगेटिव बाहर ले लिया तो अंदर जो है ना ये पॉजिटिव था तो नेगेटिव बन गया। अब अगले वाला स्टेप तो भैया साफ दिख रहा है बिल्कुल, क्या है देखिए मैं आपको बताता हूं।
ये वाला स्टेप कह रहा है कि सेम वाले को कॉमन ले लिया, बिल्कुल ठीक है। यहाँ से रूट फाइव, यहाँ से सेवन, सेम वाले को कॉमन ले लिया, यहाँ से रूट टू और यहाँ से रूट थ्री। अब अगर आप नोट करें, आपको नहीं लगता ये दोनों कोई आइडेंटिटी बनाते हैं, A plus B minus B? आपको नहीं लगता ये भी दोनों आइडेंटिटी बना रहे हैं? तो ये जो आइडेंटिटी है ना एल्जेब्रिक वाली, जो सबसे ज़्यादा यूज होती है, A plus B A minus B, वो होती है ए स्क्वेयर प्लस, लिख देता हूँ ए प्लस बी और ए माइनस बी आइडेंटिटी को यूज करता हूँ, ये A square minus B square होता है। इस केस में रूट टू का स्क्वायर हुआ, रूट थ्री का स्क्वायर, इन दोनों को मैंने लिया है, लिख देता हूँ इन दोनों को, राइट। सिमिलरली इन दोनों को आइडेंटिटी लगाया, रूट टू का तो भैया टू होता है, रूट थ्री का थ्री होता है, रूट फाइव का फाइव होता है, सेवन। यहाँ से माइनस वन आया, यहाँ से माइनस टू आया, फाइनली टू आ गया, और ये तो एम के चल ही रहा है, तो M K is equal to two. अरे ये ऑप्शन देखिए, आपको नहीं लगता M K equal to two है? अगर आपका आंसर सी है ना, M is equal to two by K, बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा क्वेश्चन था और मेरिट बनाता है ऐसा क्वेश्चन। चलिए question number forty last question है हमारे टेस्ट का, देख लेते क्या कह रहा है। कहता है भाई एक्स और वाई की वैल्यू निकालिए। देखिए इस केस में भी आपको मल्टीप्लाई करके देखने की जरूरत नहीं है, सब्स्टिट्यूट करो। और जब मैंने पहले ही ऑप्शन पुट करके देखा ना तो मेरा आंसर आ गया। आप बोलो सर कैसे? मैंने एक्स थ्री रखा तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन और वन सिक्सटीन बाई थ्री, ठीक है भैया। वाई भी थ्री रखा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में थ्री जोड़ा तो फिफ्टीन और ये फिफ्टीन बाई फोर। इनको जब भैया मैंने कट करके देखा तो यार वाकई ट्वेंटी आ रहा है, यानी कि पहले ऑप्शन में ही एल एच एस बराबर है आर एच एस आ गया, तो मेरा आंसर हो जाएगा ए, ए फॉर एप्पल। बहुत अच्छा कलेक्शन था क्वेश्चंस का, I hope आपने एंजॉय किया होगा। Thank you very much.